द्रविड़ आंदोलन के अग्रणी सामाजिक क्रांतिकारी Periyar E V Ramasamy Naicker की किताब सच्ची रामायण को पहली बार हिंदी में लाने का श्रेय ललई सिंह यादव को जाता है। उनके द्वारा पेरियार की सच्ची रामायण का हिंदी में अनुवाद कराते ही उत्तर भारत में तूफान उठ खड़ा हुआ था। 1968 में ही ललई सिंह ने the Ramayana a true reading का हिंदी अनुवाद कराकर सच्ची रामायण नाम से प्रकाशित कराया। छपते ही सच्ची रामायण ने वो धूम मचाई कि हिंदू धर्म के तथाकथित रक्षक उसके विरोध में सड़कों पर उतर आए। तत्कालीन उत्तर प्रदेश सरकार ने दबाव में आकर 8 दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को धार्मिक भावनाएं भड़काने के आरोप में किताब को जब्त कर लिया। मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट में गया। राज्य सरकार के वकील ने कोर्ट में यह कहा कि यह पुस्तक राज्य के विशाल हिंदू जनसंख्या की पवित्र भावनाओं पर प्रहार करती है और इस पुस्तक के लेखक ने बहुत ही खुली भाषा में महान अवतार श्री राम और सीता एवं जनक जैसे दैवी चरित्रों पर कलंक मढ़ा है, जिसकी हिंदू पूजा करते हैं, इसलिए इस किताब पर प्रतिबंध लगाना जरूरी है। ललित सिंह यादव के एडवोकेट बनवारीलाल यादव ने सच्ची रामायण के पक्ष में जबरदस्त पैरवी की। 19 जनवरी 1971 को कोर्ट ने जब्ती का आदेश निरस्त करते हुए सरकार को निर्देश दिया कि वह सभी जब्तशुदा पुस्तकें वापस करे और अपीलकर्ता ललित सिंह को 300 रुपये मुकदमे का खर्च दे। इसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने इलाहाबाद हाईकोर्ट के निर्णय के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील की। सुनवाई तीन जजों की पीठ ने की, जिसकी अध्यक्षता न्यायमूर्ति वी आर कृष्ण अय्यर ने की और इसके दो अन्य जज थे पी एन भगवती और सैयद मुर्तजा फजल अली। सुप्रीम कोर्ट में उत्तर प्रदेश बनाम ललित सिंह यादव नाम से इस मामले पर फैसला 16 सितंबर 1976 को आया। फैसला पुस्तक के प्रकाशक के पक्ष में रहा। इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने सही माना और राज्य सरकार की अपील को खारिज कर दिया। डॉक्टर अंबेडकर 1935 में ही हिंदू धर्म छोड़ने की घोषणा कर चुके थे। धर्मांतरण का कार्यक्रम बना 14 अक्टूबर 1956 को। Periyar Lalai Singh अपने प्रेरणा पुरुष के साथ ही धर्मांतरण करना चाहते थे, लेकिन अचानक खून की उल्टी होने के कारण उन्हें अपना फैसला रोकना पड़ा। उन्होंने घोषणा की कि जिन महास्थविर से डॉक्टर अंबेडकर ने दीक्षा ली थी, उन्हीं से वे भी दीक्षा ग्रहण करेंगे। इससे मामला थोड़े दिन टला। आखिरकार 21 जुलाई 1967 को उन्होंने महास्थविर चंद्रमणि के मार्गदर्शन में बुद्ध धर्म की दीक्षा ग्रहण कर ली। धर्मांतरण के बाद दिए गए अपने संक्षिप्त भाषण में उन्होंने न केवल स्वयं को बौद्ध माना, अपितु अपने नाम के साथ जुड़ा जाति सूचक शब्द यादव छोड़ने का भी ऐलान कर दिया। Periyar Lalai Singh Yadav ने इतिहास के बहुजन नायकों की खोज की। बौद्ध धर्मानुयायी बहुजन राजा अशोक उनके आदर्श व्यक्तियों में शामिल थे। अशोक पुस्तकालय नाम से प्रकाशन संस्था कायम की और अपना प्रिंटिंग प्रेस लगाया, जिसका नाम सस्ता प्रेस रखा गया।
उन्होंने पाँच नाटक लिखे, अंगुलीमाल, Shambhuk Vadh, संत माया बलिदान, एकलव्य और नाग यज्ञ। गद्य में भी उन्होंने तीन किताबें लिखी, शोषितों पर धार्मिक डकैती, शोषितों पर राजनीतिक डकैती और सामाजिक विषमता कैसे समाप्त हो। उन्हें पेरियार की उपाधि पेरियार की जन्मस्थली और कर्मस्थली तमिलनाडु में मिली। बाद में वे हिंदी पट्टी में उत्तर भारत के पेरियार के रूप में प्रसिद्ध हुए। बहुजनों के नायक Periyar Lalai Singh का जन्म 1 सितंबर 1921 को कानपुर में हुआ था। अन्य बहुजन नायकों की तरह उनका जीवन भी संघर्षों से भरा हुआ है। वह 1933 में ग्वालियर की सशस्त्र पुलिस बल में बतौर सिपाही भर्ती हुए थे, पर कांग्रेस के स्वराज का समर्थन करने के कारण जो ब्रिटिश हुकूमत में जुर्म था, वे दो साल बाद बर्खास्त कर दिए गए। उन्होंने अपील की और अपील में वह बहाल कर दिए गए। 1946 में उन्होंने ग्वालियर में ही नॉन गजेटेड मुलाजिमान पुलिस एंड आर्मी संघ की स्थापना की और उसके सर्वसम्मति से अध्यक्ष बने। इस संघ के द्वारा उन्होंने पुलिसकर्मियों की समस्याएँ उठाई और उनके लिए उच्च अधिकारियों से लड़े। एक और नौकरी की चुनौतियाँ और संघर्ष थे, दूसरी ओर व्यक्तिगत जीवन की त्रासदियाँ। ललई सिंह का पारिवारिक जीवन बहुत कष्टमय था। उनकी पत्नी जो उन्हें कदम कदम पर प्रोत्साहित करती थी, वह उन्नीस सौ उनचालीस में ही चल बसी थी। परिजनों ने उन पर दूसरे विवाह के लिए दबाव डाला, जिसके लिए वे कतई तैयार न थे। सात वर्ष पश्चात 1946 में उनकी एकमात्र संतान, उनकी बेटी शकुंतला का मात्र 11 वर्ष की आयु में निधन हो गया था। कोई दूसरा होता तो कभी का टूट जाता, परंतु समय मानो बड़े संघर्ष के लिए उन्हें तैयार कर रहा था। निजी जीवन दुख दर्द उन्हें समाज में व्याप्त दुख दर्द से जोड़ रहे थे। ललई सिंह के साहित्य ने बहुजनों में ब्राह्मणवाद के विरुद्ध विद्रोही चेतना पैदा की और उनमें श्रमण संस्कृति और वैचारिकी का नवजागरण किया। एक सामाजिक कार्यकर्ता, लेखक और प्रकाशक के रूप में उन्होंने अपना पूरा जीवन ब्राह्मणवाद के खात्मे और बहुजनों की मुक्ति के लिए समर्पित कर दिया। 7 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को उन्होंने अंतिम विदा ली, इस दुनिया को अलविदा कहा।